Hello guys, welcome back to my channel technicalmcqs। दोस्तों आज हम फिर आए हैं 10 मोस्ट mcqs क्वेश्चंस लेके, जो कि आपके interview एंड written exam में आप अगर आप कोई भी टेक्निकल एग्ज़ाम दे रहे हैं या कोई भी आप interview में जाएंगे तो आपसे सबसे ज़्यादा डिस्कस करने वाला टॉपिक है वो pmmc meter है। तो दोस्तों आज के इस सेशंस में हम जो pmmc meter होता है उसके मोस्ट mcqs क्वेश्चंस लेके आए हैं एंड इसकी सीरीज आपको आगे पढ़ने को मिलेगी। लगभग हम 4 या 5 सीरीज में आपके इसको क्वेश्चन कंप्लीट कराएंगे, जो कि आपको बहुत ही बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन हैं। तो चलिए दोस्तों हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करने से पहले हम यही बात बोलेंगे कि अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब एंड वीडियोस को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब एंड वीडियोस को लाइक करें एंड बेल आइकन बटन को प्रेस करें, जिसका बेनिफिट्स आपको यही मिलेगा कि जब भी हम कोई नई वीडियो पब्लिश करेंगे उसका बेनिफिट आपको मिले। तो चलिए दोस्तों हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, which of the following moving coil instrument is used for DC. जो मूविंग, अ, कॉइल इंस्ट्रूमेंट होता है, pmmc meter होता है या मूविंग कॉइल इंस्ट्रूमेंट होता है, उसमें केवल डीसी का उपयोग किया जाता है। इसमें किया जाता है पीएमएमसी में या डायनोमीटर में या बोथ ए एंड बी या नन ऑफ द एबव। तो दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर ए सही होगा, pmmc meter। दोस्तों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is moving iron type instrument. निम्न में से मूविंग आयरन टाइप इंस्ट्रूमेंट का उदाहरण होगा, रिपल्सन्स का या इलेक्ट्रोमैग्नेट इलेक्ट्रोडायनेमिक का या परमानेंट मैग्नेट टाइप का या नन ऑफ द एबव का। दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर ए सही होगा, रिपल्सन टाइप का। दोस्तों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is type of indicating instrument. दोस्तों अगर आपको कोई सी भी क्वेश्चंस का अगर आंसर आपको पहले से ही पता है तो प्लीज़ कमेंट करके हमको बता सकते हैं कि ये आपका आंसर सही है, या हमसे कोई भी भूल या गलती से कोई भी टिक लग जाता है तो आप प्लीज़ बता सकते हैं कि ये आंसर सही नहीं है या आपको सही लग रहा है कि यह है नहीं नहीं। दोस्तों इसका ऑप्शन है एक्स वाई प्लॉट्स पर या वॉट आवर मीटर्स पर या वॉट मीटर्स एंड एमीटर्स पर या ऑल ऑफ द अबव। तो जो इंडिकेटिंग इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं वो निम्न में, अ, वो वॉट मीटर्स को एंड एमीटर्स को फॉलो करते हैं। दोस्तों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following instrument works on the principle of magnetism. मतलब निम्न में से कौन सा इंस्ट्रूमेंट मैग्नेटिज्म के प्रिंसिपल पर वर्क करता है, मूविंग आयरन इंस्ट्रूमेंट्स या मूविंग कॉइल इंस्ट्रूमेंट या बोथ ए एंड बी या नन ऑफ द एबव। तो जो मैग्नेटिज्म का प्रिंसिपल होता है उस पर मूविंग आयरन इंस्ट्रूमेंट्स वर्क करता है। तो दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर ए सही होगा। दोस्तों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, the deflection torque is moving coil instrument is proportional to. जो डिफ्लेक्शन टॉर्क होता है मूविंग कॉइल में वो इंस्ट्रूमेंट के प्रोपोर्शनल होता है, मतलब कोई किसके प्रोपोर्शनल होता है, करंट के, वोल्टेज के या स्क्वायर ऑफ द करंट या नन ऑफ द अबव। तो दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर ए सही होगा, करंट की। दोस्तों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which one of the following instruments the damping is provide by eddy current. मतलब निम्न में से कौन सा इंस्ट्रूमेंट्स डैम्पिंग करंट या एडी करंट प्रोवाइड कराता है? मूविंग कॉइल या मूविंग आयरन या बोथ ए एंड बी या नन ऑफ द अबव। तो दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर ए सही होगा, मूविंग कॉइल। दोस्तों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, the cost of moving coil is dot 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 compare to moving iron, high, very high, very low, very low. तो इसका ऑप्शन नंबर बी सही होगा, वेरी हाई। दोस्तों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which one of the following instruments the consumptions of power is very low. मतलब निम्न में से ऐसा कौन सा इंस्ट्रूमेंट, इंस्ट्रूमेंट होता है जिसकी कंजम्पशन पावर लो होती है? मूविंग कॉइल की, मूविंग आयरन की या डायनामोमीटर की या नन ऑफ द अबव की। दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर ए सही होगा, मूविंग कॉइल के। दोस्तों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which one of the following instruments the torque weight is ratio is high. मतलब इसमें निम्न में से ऐसा कौन सा इंस्ट्रूमेंट है जो टॉर्क वेट होता है उसका रेशियो हाई होता है? मूविंग कॉइल का, डायनामोमीटर का या बोथ ए एंड बी या नन ऑफ द अबव का। तो दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर ए सही होगा, मूविंग कॉइल का। दोस्तों हमारा नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन है, the instruments are categorize into types. जो इंस्ट्रूमेंट होते हैं उनको कितनी टाइप में कैटेगराइज किया जाता है? वन टाइप में, टू टाइप में, थ्री टाइप में या फोर टाइप में। तो दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर बी सही होगा, टू टाइप से। दोस्तों जो इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं उनको एब्सोल्यूट एंड सेकेंडरी इंस्ट्रूमेंट्स में हम कैटेगराइज करते हैं। Thank you for watching video दोस्तों।